बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं हूं ijaz Ansari और आप देख रहे हैं ijaz Ansari food secrets. अल्लाह बरकत दे आपके खानों में, आपके रिज़्क में, आपके जायकों में। तो मेरे बाप, जब भी आप घर पे मलाई बोटी इस तरह से बनाते हैं बगैर भट्टी के, बगैर कोयलों के, तो या तो आप उसको जला लेते हैं और या आपसे वो कच्ची रह जाती है। आज हम जो चीज़ बनाएंगे चूल्हे के ऊपर वो इतनी अंदर से सॉफ्ट मक्खन और मलाई की तरह होगी कि आपके मुँह में जाते ही घुल जाएगी। बहुत से राज, बहुत सी बातें आज मैं आपको बताने वाला हूँ। एंड तक वीडियो देखिएगा, इंशाल्लाह आज आपको मज़ा आने वाला है। चलो जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहली बात मौके पे चौका, आपने जो गोश्त लेना है वो चिकन के थाई का पीस लेना है, ठीक है, जो ड्रम स्टिक के साथ होता है थाई वाला एरिया। आपने चिकन ब्रेस्ट का पीस नहीं लेना क्योंकि वो ड्राई होता है, वो खुश्क होता है, उसका इतना टेस्ट नहीं होता, ठीक है। तो पहली तो ये बात जिस पे आपने बिल्कुल भी कंप्रोमाइज़ नहीं करना। ये वाला जो गोश्त होता है ये अंदर से बहुत ऑयली होता है, इसके रेशे बहुत ही बारीक और नरम होते हैं जो प्रॉब्लम नहीं करते और सख्त नहीं होते। और इसको पकाने से इसका जो टेस्ट होता है वो भी उस मीट से ज़्यादा होता है जो चेस्ट का होता है, ठीक है। अब हमने इसको जूसी कैसे करना है, हमने इसको बगैर कह लें कि मेहनत के किस तरह से पकाना है। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खूबसूरत सी कढ़ाई लेंगे और डेढ़ टेबल स्पून या एक टेबल स्पून भर कर इसमें बिल्कुल फ्रेश अदरक लहसुन का पेस्ट लेंगे, ठीक है, फ्रेश पड़ा हुआ नहीं आपने लेना। और वन टीस्पून इसमें कुटी हुई हरी मिर्च लेंगे, बिल्कुल फ्रेश। अब हम क्या करेंगे, इसके अंदर तकरीबन डेढ़ कप के करीब हम पानी ऐड कर देंगे। चलें जी, फ्लेम को हाई कर देंगे और इसको हम थोड़ा सा पकाएंगे। और यहीं पे इसके अंदर हमने क्या करना है, थोड़ा सा नमक भी यहीं पे ऐड कर देना है, तकरीबन एक चुटकी, ठीक है। ये लें जी, ये recipe का नमक नहीं है, वो आगे जाके ऐड होगा, हल्का सा फ्लेवरिंग के लिए। और यहीं पे इसके अंदर हम एक लेमन जो है वो निचोड़ देंगे। अगर आपके पास लेमन नहीं, विनेगर भी इसमें जो सिरका वो भी ऐड हो सकता है, वन टीस्पून। और उसके बाद जब ये अच्छे से गर्म हो जाएगा, खौल जाएगा, तब इसके अंदर हमने ये चिकन के बोनलेस जो पीसेस हैं वो ऐड करने हैं, ठीक है। इन केस आपके पास ये ना हो तो आप चिकन का जो फिले होता है, जो चेस्ट पीस होता है वो ले सकते हैं, लेकिन याद रखिएगा इसका मुकाबला वो नहीं करता, ठीक है। अब हमने क्या करना है, हमने इसको यहाँ पे ढक्कन रख देना है, फ्लेम को हमने मीडियम कर देना है। इससे क्या होगा, ये अच्छी तरह से चिकन जो है पक जाएगा, गल जाएगा और जूसी भी रहेगा। अब यहाँ पे एक गलती है जो नॉर्मली लोग कर देते हैं और आप भी कर सकते हैं, वो क्या है, हमने फ्लेम को हाई करके ये जो पानी है इसको तो हमने ड्राई करना ही करना है। यहाँ पे आपने इसको ओवर कुक नहीं करना, इसके ऊपर मॉइस्चर रहना चाहिए। अगर आपने इसको इससे ज़्यादा जितना ही अब है आप पका लिया तो ये ड्राई हो जाएगा, पूरी recipe ख़राब हो जाएगी। इसको आपने जूसी रहने देना है, फ्लेम ऑफ कर देना है, बस जो रनी वाटर था उसको ड्राई करना है, ठीक है। अब ये आप चीज़ ध्यान से देखें कि ये जो बोटी है ये आपको गीली गीली और सॉफ्ट सॉफ्ट फील होगी, ठीक है। यही सिचुएशन हमें चाहिए। इसको हम थोड़ी देर रखते हैं ताकि ये थोड़ी ठंडी हो जाए। उसके बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अब हम इसका वो ट्रीटमेंट करेंगे जिसको जिससे ये मलाई बोटी बनेगी। जूसी हमने कर ली है, ठीक है, फ्लेवरिंग और खुशबू अभी होने वाली है। तो इसके अंदर हमने गाढ़ा दही ऐड करना है, सिर्फ दो टेबल स्पून, ठीक है। आपको ये थोड़ा लग रहा होगा लेकिन इतना ही हमने ऐड करना है, इससे ज़्यादा ऐड नहीं करना। और एक से डेढ़ टेबल स्पून इसके अंदर हमने मलाई ऐड करनी, जो मलाई होती है आपके पास दूध की घर की मलाई आप वो भी ऐड कर सकते हैं। हाफ टी स्पून जस्ट नमक ऐड कर रहा हूँ मैं थोड़ा सा, ठीक है, थोड़ा सा हमने पहले भी ऐड किया था। और हाफ टी स्पून इसमें काली मिर्च ऐड करेंगे और किसी मसाले की यहाँ पे ज़रूरत नहीं है, ठीक है। आपने इसको कर देना है मिक्स और सॉफ्ट हाथों से करना है क्योंकि ये जो बोटियां हैं ये कम्प्लीटली गली हुई हैं, ये कम्प्लीटली कुकड हैं, ठीक है, तो टूटे नहीं। अब यहाँ पे एक बहुत ही शानदार काम हुआ है कि ये जो बोटी है ये डन है, इसको आप फ्रीज़ कर सकते हैं फ्रीज़र में, और जब भी आपके घर गेस्ट आए तो इसको आप निकाल के आपने क्या करना है अभी हम करने वाले हैं वो आप करेंगे, ठीक है। और इसको अगर यहाँ पे आप एक से दो घंटे की मैरिनेशन में रख दें तो सुबहान अल्लाह। चलें जी, अब हम क्या करेंगे, इसको एक घंटे की रेस्ट दे देते हैं ताकि जो मलाई है, जो काली मिर्च है, उसका फ्लेवर चिकन के अंदर तक अच्छे से चला जाए, ठीक है। ये मसाले आपने याद रखिएगा, जहां हमने पानी ऐड किया था वहां पे ऐड आपने नहीं करने, ठीक है, यहीं पे ऐड करेंगे। अब चलें जी, दो घंटे की या एक घंटे की रेस्ट के बाद आपने कोई भी इस टाइप की स्टिक लेनी है और उसमें आपने इसको लगा देना है। अच्छा, ज़रूरी नहीं कि ये स्टिक हो, मकसद हमारा जो है इसको स्मोकी करना है, ड्राई करना है। उसके लिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो इस तरह से हम आप इसके ऊपर कोई जाली रख के भी इसको ड्राई कर सकते हैं। कोयला अगर आपके पास अवेलेबल है वो भी यहाँ पे रख देते हैं इसके ऊपर। जब इस मलाई का थोड़ा सा ड्रॉप गिरेगा तो उसका भी धुआं निकलेगा, जिससे एक अच्छा स्मोकी फ्लेवर आ जाएगा। ये ऑप्शनल चीज़ है। अब आपने इसको पकाना है, सिर्फ हल्का से डॉट्स देने हैं इसके ऊपर, ठीक है, ओवर कुक फिर नहीं करना। उसके बाद फाइनल की तरफ चलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, देखिए जी मेरे अल्लाह की शान, उसकी रहमतें नेमतें और बरकतें जो जिसने हमारा हाथों हमारे खानों में। तो मेरे प्यार से देखिए कितना जूसी, कितना टेंडर, कितना गला हुआ, कितना क्रीमी हमारी मलाई बोटी तैयार है। दुआ में याद रखिए, वीडियो को लाइक कीजिए, ijaz Ansari को इजाज़त दीजिए अगली वीडियो तक। अल्लाह हाफिज़।